प्रिय छात्र छात्राओं, स्नेह भरा नमस्कार। मैं डॉक्टर नियाज अहमद सिद्दीकी, सहायक प्राचार्य, मनोविज्ञान विभाग, एसपीपी महाविद्यालय भभुआ। आज स्नातक खंड एक, मनोविज्ञान प्रतिष्ठा के छात्र छात्राओं के लिए प्रश्न पत्र एक तथा यूनिट नौ से एक महत्वपूर्ण पाठ बतलाने जा रहा हूँ, जिसका शीर्षक है थॉर्नडाइक के बुद्धि सिद्धांत की आलोचनात्मक समीक्षा। आशा करते हैं आज का ये पाठ आप सभी छात्र छात्राओं के लिए लाभदायक और उपयोगी सिद्ध होगा। थॉर्नडाइक ने स्पीयरमैन के द्विकारक सिद्धांत का खंडन करते हुए बुद्धि के जिस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, उस सिद्धांत को ही बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत कहा जाता है। थॉर्नडाइक ने अपने अध्ययनों एवं शोधों के आधार पर स्पीयरमैन द्वारा प्रतिपादित बुद्धि की द्विकारक सिद्धांत का विरोध एवं खंडन करते हुए बतलाया है कि बुद्धि की संरचना अथवा निर्माण सिर्फ़ दो तत्वों या कारकों के मिलने से नहीं होता है, बल्कि बुद्धि की संरचना अथवा निर्माण बहुत से छोटे छोटे तत्वों या कारकों के मिलने से होता है। प्रत्येक कारक अथवा तत्व एक विशिष्ट मानसिक क्षमता का प्रतिनिधित्व करते हैं तथा साथ ही साथ एक दूसरे से स्वतंत्र भी होते हैं। बुद्धि की रचना बहुत सारे कारकों के मिलने से होती है, जैसे अनेक ईंटों के मिलने से एक मकान का निर्माण होता है। अतः ऐसे विचारों या सिद्धांतों के आधार पर ही थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित बुद्धि सिद्धांत को बहुकारक सिद्धांत कहा जाता है। थॉर्नडाइक के बहुकारक सिद्धांत के अनुसार कोई सामान्य बुद्धि नाम की वस्तु या चीज़ नहीं होती है, बल्कि बुद्धि कई विशेष मानसिक क्रियाओं या क्षमताओं का एक योगफल ही होता है। थॉर्नडाइक के बहुकारक सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति के अलग अलग मानसिक क्रियाओं के बीच जो सहसंबंध पाया जाता है, उसका कारण सामान्य कारक नहीं होता है, बल्कि उन मानसिक प्रक्रियाओं में कई उभयनिष्ठ तत्व पाए जाते हैं। व्यक्ति के मानसिक क्रियाओं में जितने ही अधिक उभयनिष्ठ तत्व होंगे, उनके बीच सहसंबंध उतना ही अधिक होगा। थॉर्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं, जो इस प्रकार हैं, जैसे सामाजिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि और मूर्त बुद्धि। सामाजिक बुद्धि व्यक्ति की एक ऐसी मानसिक क्षमता है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति अन्य व्यक्ति या व्यक्तियों को समझता है और उचित व्यवहार कुशलता का प्रदर्शन करता है। इस बुद्धि के द्वारा व्यक्ति सामाजिक कौशल या अपनी कौशलता का प्रदर्शन करता है। अमूर्त बुद्धि थॉर्नडाइक के अनुसार अमूर्त बुद्धि से तात्पर्य वैसी मानसिक क्षमताओं से होता है जिसकी मदद से कोई व्यक्ति शाब्दिक, गणितीय संकेतों एवं चिन्हों को समझ पाता है। जिस व्यक्ति में अमूर्त बुद्धि अधिक पाया जाता है, वह एक सफल कलाकार, पेंटर, बढ़ई अथवा गणितज्ञ हो सकता है। मूर्त बुद्धि व्यक्ति की एक ऐसी क्षमता होती है जिसकी मदद से कोई व्यक्ति किसी विशेष ठोस वस्तुओं के महत्व को समझ पाता है और उन परिस्थितियों को समझने में अपनी विशेष योग्यताओं का परिचालन करते हुए उनके अर्थ को क्रियान्वित करता है। थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत में तत्वों अथवा कारकों की उभयनिष्ठता के आधार पर स्पीयरमैन के जी फैक्टर की आलोचना की है। थॉर्नडाइक ने अपने बहुकारक सिद्धांत के आधार पर यह बतलाया है कि व्यक्ति में कुछ ऐसे मानसिक कार्य होते हैं जिनके तत्वों या कारकों में उभयनिष्ठता कम पाई जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रत्येक ऐसे मानसिक कार्य का स्वरूप अलग अलग होता है। थॉर्नडाइक के बहुकारक बुद्धि सिद्धांत को एक उदाहरण द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। जैसे मान ले यदि कार्य क तथा कार्य ख ऐसे कार्य हैं जिनको पूरा करने के लिए 20-20 कारकों अथवा तत्वों की जरूरत पड़ती है और उनमें से 15-15 कारक या तत्व ऐसे हैं जो उभयनिष्ठ न होकर अउभयनिष्ठ या अनकॉमन हैं, तो ऐसी स्थिति में थॉर्नडाइक के बहुकारक सिद्धांत के अनुसार इन दोनों कार्यों या कार्य क तथा कार्य ख के बीच धनात्मक सहसंबंध की मात्रा कम होगी। इस सिद्धांत के अनुसार तत्वों अथवा कारकों के बीच इस प्रकार की अउभयनिष्ठता के कारण ही दो मानसिक कार्यों अथवा उनके मापने के लिए बने परीक्षणों के बीच सहसंबंध पूर्ण नहीं होता है। इन बातों की चर्चा करके थॉर्नडाइक ने स्पीयरमैन के विशिष्ट कारक या इस कारक की आलोचना की है, क्योंकि इन बातों की व्याख्या से स्पष्ट होता है कि दो मानसिक कार्यों अथवा उन्हें मापने के लिए बने परीक्षणों के बीच जो कम सहसंबंध की मात्रा पाई जाती है, वह इस कारक के कारण नहीं होता है, बल्कि इसलिए होता है क्योंकि इन दोनों मानसिक कार्यों के तत्वों या कारकों के बीच अउभयनिष्ठता पाई जाती है। इन विवरणों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि थॉर्नडाइक का बहुकारक सिद्धांत स्पीयरमैन के द्विकारक बुद्धि सिद्धांत से भिन्न है ही नहीं। आलोचकों का मानना है कि थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत में जी कारक को एक तरह से स्वीकार किया है, क्योंकि स्पीयरमैन के जी कारक को थॉर्नडाइक ने कॉमन फैक्टर या उभयनिष्ठ कारक तथा स्पेसिफिक फैक्टर एस फैक्टर को अनकॉमन या अउभयनिष्ठ कारक के रूप में स्वीकार किया है। कुछ आलोचकों ने थॉर्नडाइक के बुद्धि सिद्धांत की इस बात को लेकर आलोचना की है कि इसमें वैज्ञानिकता कम है तथा यह काफ़ी पुराना सिद्धांत है, अतः वर्तमान परिस्थिति में इसकी महत्ता एवं उपयोगिता नगण्य ही है। इस प्रकार हम देखते हैं कि थॉर्नडाइक के द्वारा प्रतिपादित बुद्धि का सिद्धांत काफ़ी पुराना सिद्धांत है, परंतु इसकी नैदानिक उपयोगिता और मनोवैज्ञानिकों के बीच में इसकी व्यवहारिकता काफ़ी प्रसिद्धि पाई है। अब आज का ये पाठ यहीं समाप्त होता है और हम आशा करते हैं कि आज के पाठ से आप सभी छात्र छात्राएँ लाभान्वित हुए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।